सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल sanjeev mishra को और प्रेस करिए बेल आइकॉन पर हर तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारतीय राज्य uttar pradesh की राजधानी लखनऊ की सेवा करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। ये शहर के अमौसी क्षेत्र में स्थित है और इसे पहले अमौसी हवाई अड्डे के रूप में भी जाना जाता था। बाद में दो हज़ार आठ में भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के नाम पर इसका नाम बदल दिया गया और इसका नाम हो गया चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा। नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव आज आपके साथ uttar pradesh के एक बेहद ही व्यस्त airport यानी कि चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल airport की कुछ रोचक जानकारियां शेयर करने वाला हूं, तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के बिल्कुल लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देखने आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, lucknow airport यानी कि चौधरी charan singh airport एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप airport है जिसका Adani Lucknow international airport limited के द्वारा संचालन किया जाता है। लखनऊ और सेंट्रल uttar pradesh को सर्व करने वाले इस airport ने दो हज़ार बीस से इक्कीस में चौबीस लाख इकतालीस हजार सैंतीस पैसेंजर्स ट्रैफिक, बाईस हजार नौ सौ चौवन एयरक्राफ्ट मूवमेंट और नौ हजार नौ सौ अड़सठ टन कार्गो की आवाजाही को संभाला था। lucknow airport की इस खासियत के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। रनवे, बात अगर रनवे की करें तो सी सी एस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पास रनवे सत्ताईस पर I L S C A T triple I B क्षमता है, जो कम दृश्यता की स्थिति में लैंडिंग को सक्षम बनाता है। दिल्ली, लखनऊ, जयपुर, अमृतसर, बेंगलोर और कोलकाता में एकमात्र ऐसे हवाई अड्डे हैं जहां I L S cat triple I B है, जो पचास मीटर से भी कम दृश्यता के साथ भी उड़ानों को सुरक्षित रूप से लैंड करने में मदद करता है। टर्मिनल्स, दोस्तों टर्मिनल के बारे में आपको बता दूं कि चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल airport में कुल दो टर्मिनल ऑपरेशनल हैं। टर्मिनल वन मूल टर्मिनल चार बाग रेलवे स्टेशन की वास्तुकला के पूरक के लिए बनाया गया है। इसमें दो आगमन और तीन प्रस्थान द्वार और साथ ही साथ दो आव्रजन काउंटर है। टर्मिनल दो, बात अगर टर्मिनल दो की करें तो टर्मिनल दो मूल रूप से अंतर्राष्ट्रीय टर्मिनल बनने के लिए बनाया गया था। हालांकि बढ़ते घरेलू यातायात के कारण इसे घरेलू टर्मिनल बना दिया गया, जिससे टर्मिनल एक अंतर्राष्ट्रीय टर्मिनल बन गया। दो हज़ार अठारह में टर्मिनल का निर्माण नागार्जुन कंस्ट्रक्शन कंपनी द्वारा शुरू किया गया था और इसे दो चरणों में पूरा किया जाएगा। पहला चरण मार्च दो हज़ार बाईस तक पूरा हो जाएगा और दूसरा चरण मार्च दो हज़ार तेईस तक पूरा हो जाएगा।
बात अगर फ्लाइट्स की करें तो मैं आपको बता दूं कि lucknow airport से एयर इंडिया के विमान बेंगलोर, दिल्ली और मुंबई के लिए, एयर इंडिया एक्सप्रेस की विमान दुबई, मस्कट और शारजाह के लिए, अलायंस एयर की विमान गोरखपुर के लिए, फ्लाई दुबई की विमान दुबई के लिए, गो फर्स्ट की विमान अहमदाबाद, बेंगलोर, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता और मुंबई के लिए, इंडिगो की विमान आगरा, अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, दुबई, गोवा, गुवाहाटी, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, पटना, पुणे, रायपुर, रांची, श्रीनगर और शारजाह के लिए, सलाम एयर की विमान मस्कट के लिए और विस्तारा की विमान दिल्ली के लिए उपलब्ध है। दोस्तों, चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा लखनऊ मेट्रो द्वारा लखनऊ से जुड़ा हुआ है। Chaudhary Charan Singh international airport metro station का red line metro station Lucknow metro की रेड लाइन के लिए airport टर्मिनस है, जिसका अंतिम टर्मिनस मुंशी पुलिया है। दोस्तों, चौधरी charan singh airport की कुछ उपलब्धियां हैं जो इस airport को सबसे अलग बनाती हैं, वो इस प्रकार हैं। दोस्तों, जुलाई दो हज़ार तेरह में जोधपुर हवाई अड्डे के साथ इस हवाई अड्डे को ए ए आई के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। हवाई अड्डा संचालकों के एक वैश्विक गैर लाभकारी संगठन एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा प्रतिवर्ष पाँच से दस मिलियन यात्रियों को पूरा करने वाले छोटे हवाई अड्डों की श्रेणी में लखनऊ हवाई अड्डे को दूसरा सर्वश्रेष्ठ दर्जा दिया गया था। दो हज़ार अठारह में airport काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा लखनऊ हवाई अड्डे को आकार और क्षेत्र द्वारा सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे से सम्मान किया गया था। पैसेंजर टर्मिनल दो बिल्डिंग के architects S Ghosh and associates को प्रोजेक्ट के लिए दो हज़ार चौदह में N D T V Grohe infrastructure architecture design of the year award से सम्मानित किया गया था। दो हज़ार उन्नीस में airport काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा हवाई अड्डे को एशिया प्रशांत क्षेत्र में पाँच से पंद्रह मिलियन क्षमता वाले डोमेस्टिक वार्षिक के लिए ए एस क्यू पुरस्कारों में प्रथम स्थान से सम्मानित किया गया था। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में lucknow airport को airport council international airport health accreditation programme में मान्यता दी गई। वैश्विक मान्यता यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हवाई अड्डे द्वारा किए गए असाधारण सक्रिय उपायों को प्रदर्शित करती है। दोस्तों, lucknow airport के आसपास रुकने के लिए कई सारे शानदार होटल्स हैं, जिनमें सिग्नेट पार्क दी आर्क एक दशमलव नौ kilometre, fab hotel Elysian grand एक दशमलव सात किलोमीटर, लेमन ट्री होटल एक दशमलव आठ किलोमीटर, टाउन हाउस होटल एक दशमलव सात किलोमीटर आदि मुख्य रूप से सम्मिलित हैं।
lucknow airport के आसपास टाइम स्पेंड करने के लिए कई सारे शानदार जगह शामिल हैं, जिनमें मुख्य रूप से Gyaneshwar Mishra park, British residency, Dream World amusement park, zoological garden, clock tower, Indira Gandhi planetarium, Ram Manohar Lohia park, Fun Republic mall, Constantia house, Rumi Darwaza, Dilkusha Kothi, Chandrika Devi Mandir, Gomti river front park, Ambedkar park आदि मुख्य रूप से शामिल हैं। तो दोस्तों, चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल airport के बारे में आपकी क्या राय है, हमें comment करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देखने आए हैं और आगे भी इसी तरह के इंफॉर्मेटिव videos देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और अगली वीडियो आप किस शहर या किस जगह की देखना चाहते हैं वो भी हमें comment करके बता सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे दूसरे YouTube channel Sanjeev Mishra blogs को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उस चैनल पर भी आपको काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स देखने को मिलेंगे। हमारे साथ लास्ट तक बने रहने के लिए और इतनी तत्परता से हमारा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।